कल एक लड़का आया हुआ था, तुम लोग क्योंकि यंग हो तुम्हें बता दू, वो लड़का आसपास पुरखास के पास से किसी गाउं का था, उस लड़के ने B.A.C का रखी थी, डेली उनिवस्टी के हिंदू कॉलेज से, M.A.C का रखी थी, सर ने बता दिया परिमल सर M.A.C में वो टॉपर था, मैंने इस सर को दिया थे, उसके कागस क्योंकि मैं उसके साथ बैठी थी, उस लड़के की इतनी दीन हिन दशा थी, परसो आया था, वो हमारे पास, यशद कल आया था, कल आया था, उसने मुझे पते क्या कहा, मैं इस क्लास के बाद बाहर गई थी तो उसने मुझे कहा कि मैं सर से मेरी मीटिंग जरूर करनी है मुझे आज, मैंने इस सर तो फ्री नहीं होंगे, हम धाई वजे तक तो क्लासेज में होते हैं, और फिर सर को ट्यूशन पर जाना है, हम ट्यूशन पढ़ाते हैं बड़े लेवल पे, छटी से लेके बारवी तक को, तो कहता है कि मैं चाहे शाम तक मुझे बठा लो मुझे दो मिनट की सर से मीटिंग करनी है, अगर मैं आज चला गया ना, तो कल मुझे दुकान खोलनी पड़ेगी चाहे की, अगर मुझे उस पर तरस आया उस लड़के पे, कि कितना highly educated, M.S.C. में जो first rank holder था, जिसने B. M.S.C. इसने बढ़िया कॉलेज से करके, जहां admission नहीं मिलता लोगों को, लाइन में लगे होते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे, और यह सब करके, finally उसके हाथ में क्या, तीन बेटियां थी उसकी, कह रहा था, 21 साल में शादी हो गई, और 27 साल का आब है, तीन बेटियां, मनलब मुझे तरस आया कि इतना पढ़ लिखे, इसको चाय बनानी पड़ेगी, फिर क्या फायदा हो इतनी पढ़ाई लिखाए का, दिक्कत क्या थी, वो अपने घर में एक लौता पढ़ा लिखा था, वो मुवी न, 3D देखी हो, तो वो एक पोस्ट मैन का वो लड़का था उसका ये डायलोग था बड़ा अच्छा, जो जिन्दगी में सच में समझने की चीज़ है, कि जो गरीब परिवार में एक आधा पढ़ जाता है न, तो मा आपको लगता है ये हमारी सारी गरीबी मिटा देगा, उस लड़के से वही एक्सपेक्टेशन थी, नौ भाई बहन तीन बेटियों के जिम्मेदारी उसके उपर है, और उसने ये कहा मुझे लिटरली कि मैं 20,000 तक की नौकरी अगर मुझे मिल जाएं, तो मेरे बच्चों की रोटी चल जाएगी, मतलब दया का भाव आया, ये नहीं कि बहुत काबिल है, ये कि इस विचारे की हालत क्या है, तुमने बहुत उची उडान भरने की कोशिश की, उचे सपने देखना कभी गलत नहीं होता, पर हम आम लोग जो है ना, आम लोग, उनके पैरों के नीचे अगर धरातल है ना, तो ही वो उची उडान ले सकते हैं, अब तुम्हें अगर जंप लगानी है, तो तुम नीचे धरती पर प्रेशर लगा के अपनी बॉड़ी को आगे की तरफ फेकते हो, उसके पास धरातल नहीं था, उडान उंची भरने की कोशिश, तो अंधे मू तो गिरना ही गिरना था, किसी भी इंसान को सबसे पहली चीज देखनी चाहिए, मेरी असली स्टेज क्या है, अगर वै कि हमें पढ़िक के काबल बनना पड़ेगा, हमारे पास कोई दूसरा जुगाड नहीं है, हमारे ये नहीं है कि पता जी पैसा लगा देगा और हम कहीं चले जाएं कि हम कामियाब हो जाएं, नहीं, पढ़ना पड़ेगा, अपनी असलियत पहचानी, 12th क्लास में मेरे उस टा डाइट में इडमिशन हुआ करता था, एंटरेंस टेस्ट, बारवी करते ही, जसी बारवी के एक्जाम खतो हुए, अगले दिन NCRT उठाई थी, चटी से दस्वी तक की, सारी गो थू हो गई, में में चीजों को रजिस्टर में लिखा, सबसे पहले नोट्स थे, वो मेरे ज अचे मुड के नहीं देखा, फिर डाइट किया, डाइट करते करते समझ में आ गया कि नौकरी पहली प्राइर्टी है, तुरंस से तैयारी की, नौकरी मिल गई, नौकरी के बाद मुझे ये था कि मुझे बहुत आगे बढ़ना है, क्योंकि अपने उपर क्षंता पे अपने उसमें मेरा 1st rank आया, all time highest, तब तक वही था, मुझे आज का नहीं पता, 2007 तक इगनू में, सौ में से 84 नंबर का रिकॉर्ड था, जो मेरे थे, उसके बाद अब 10-12 साल बीत गए, हो सकता है, किसी ने ब्रेक भी कर दिया हो, उस टाइम पे मेरी बेटी साथ दिन की थी, जब म मैं अपना शॉल वाल पूरा ढखके, जैसे जाते हैं बच्चा होने के बाद, जैसे तुमने मा को देखा भी होगा, तो वहां सब का attitude बदे क्या था, तो यह एसी को महिला आ गई है, वहां सब लोग बैठे वे तो हॉल में, जब वहां बुलाया गया, तो कहा गया 1st rank, 1st न और ने का I'm proud of you, कि मैंने बताया कि मेरी बेटी है मेरे पक, तो रूने का I'm proud of you, मतलब वो घटनाएं जो है न लाइफ में, वो आपको motivate करती हैं कि आप और आगे बढ़ें, 2003 से में नौकरी में थी, 2015 में जब ICS बहुत बढ़ गया, तब finally मैंने decision लिया कि अब मैं और अच्छा कर सकती हूँ, नौकरी से बहुत बहुत बहतर, तब मैंने अपनी जॉब से resign किया, 31 October 2015 को मैंने इतना resignation letter लिखा, और unexpected था वो मेरे लिए भी, क्योंकि मुझे ये थानी को प्लान नहीं था नौकरी छोड़ना, कि भी प्लान करके नौकरी छोड़ी गई, और November मैंने 1 November को मेरा resignation letter दे दिया था, 31 को शाम को ही दे आया थे हम, तो आप ये मानों कि जिंदगी जो है ना, उसको आगे अगर बढ़ाना है, तो पैर जमीन पर रखने पड़ेंगे, अगर सपने देखने के साथ, अपना एक background जो है ना, हमारा financial हम कितने हैं, कहां stand करते हैं, यह पता होना बहुत जरूरी है, आज मैं कुछ भी चाहूं मैं कर सकती हूं, लेकिन आज से 20 साल पहले तो मैं ऐसी नहीं थी ना, तब तो मेरे पास भी जितना तुमारे पास है, उतना ही हम भी दो ही कमरों के घर में रहते थे, मेरे पिताजी को बहुत अमीर आदमी नहीं थे, हां बस यह था एक सरकारी नौकरी थी, तो हम mentally free थे, हमारी schooling बहुत अच्छी रही, मैं एच्छे स्कूलों में पढ़ी, देश के अलग-अलग कोनों में, पिताजी के साथ हमेशा रहे तो वहां से एक upbringing अच्छी मान सकते हैं, लेकिन मेरे साथ के बहुत लोग थे, जो पीछे रह गए, जो मुझसे ज्यादा intelligent थे, कारण सही time पे सही decision ना ले पाना, तो तुम जितने लोग बैठे हो न, जिन्दगी के जिस पड़ाओ में तुम अब हो, मैं तुम से 15 साल पहले पहले 20 साल पहले इस पड़ाओ में थी, इसलिए बता रही हूं, लाइफ मौके देती है, बस आपको समझ होनी चाहिए, अब जो ये कल लड़का आया था, ये 27 साल का है, अगर इसने 18 साल के बाद JBT करके कहीं नौकरी जॉइन कर ली होती, तो आज वो लड़का लाख पर सेलरी है, मेरी बड़ी सिस्टर की एक लाख दस जार से ज्यादा सेलरी पड़ती है, मुझसे सिफ देड़ साल भर बड़ी है वो, तो आप ये देखो, वो लड़का उची उडान, अच्छी बात थी, UPSC कर जाता, कितने ही लोगों को मैं जानती हूं, जो हमारे साथ टी इनका बेटा है, परिमल सर के छोटे भाई जो है, गवर्मेंट जॉब में हैं वो भी, मेरी और उनकी जॉइनिंग दो दिन के आगे पीछे थी, मेरी 5 अपरिल की, उनकी साथ अपरिल की, वो भी कर रहे हैं जॉब, उनके बेटे के 94 परसन थे, 12 में, 12 के बाद, अब हमारे पास स्टेज में आकर तो ऐसा नहीं न, कि पैसे की कमी है, यह हम सोचें कि हम भई बच्चे को यह ना कराएं, पैसे लगते हैं, हम तो कुछ भी अप कराने लायक हैं, with God's grace, लेकिन हमने उसको पता है, सबसे पहले क्या कहा, कि पहले पहली प्रियर्टी अपने पैरों पर ख मेरे टाइम चारसो पांच रुपए लगे थे, अब दुगनी हो गई होगी, आप यह देखो, वो लड़का चाहता, तो हम कुछ भी करा देते, कोई भी महंगा कोर्स, कहीं विदेश भेज़ेते, कोई बड़ी बात नहीं थी हमारे लिए, लेकिन सबसे पहली प्रियर्टी क यह प्रूफ करके कि मैं कुछ हूँ, मेरी कोई काबिलियत है, फिर करते रहे होटेल मेनेजमेंट, तो यह देखो, जो समझदार है ना, वो सबसे पहले अपनी जमीन पकड़ता है, जमीन से उचाल ली जाती है, हवा में नहीं उचला जाता, जो हवा में उचलते हैं, फिर वो कल वाले लड़के का एक्जामपल है, वैसी दुरगत होती है, और मैंने बहुत करीब से ऐसे लोग देखे हैं, जो बहुत काबिल थे, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाए, घर और ये गाड़ी तो बहुत दूर की बात है, उस लड़के को रोटी खिलाने के मांदे पड़े अगर वो दस साल पहले थोड़ी से समझ के साथ, कुछ छोटा कोर्स करके कहीं 25-30 जार की नौकरी पकड़ लेता, तो आज लाक रुपे पहुत जाता, लेकिन ये समझाये कौन, और अभी भी तुम्हारे सामने बात करूँ है, आदे तो अभी भी हवा में होंगे, ये जो च चीज हासल कर ली, वो कुछ भी हासल कर सकता है, और ये आता है, जब आपके अंदर कभीलियत पैसे से होती है, आपकी बुद्धी के अंदर गुसके, कोई नहीं देखता आप कितने बुद्धीमान है, आपकी कभीलियत आपका पैसा है, आपने कितना कुछ अचीव किया, इ गए और रहे गए तो रहे गए फिर बैठे रहोगे